अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाने लगे हैं achari chicken. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मैरिनेट कर लेंगे चिकन को। उसके लिए मैंने डाला है वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। इसके बाद ऐड करेंगे वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर। इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद ऐड करेंगे वन टेबल स्पून ऑयल। फिर से इसको मिक्स करके इसकी पेस्ट बना लेंगे। इसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे चिकन। चिकन मैंने हाफ़ के जी यूज़ की है, आप चाहें तो इसके अंदर बोनलेस चिकन भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मिक्स कर लेंगे और फिर इसको मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे एक घंटे के लिए, या फिर आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं। इसके बाद हम achar masala तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने चार से पाँच साबुत लाल मिर्चें ले ली हैं। हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, वन टीस्पून जाएगी सौंफ, वन टीस्पून मेथी दाना, वन टीस्पून राई दाना और हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे कलौंजी। इन सारी चीज़ों को हम पाँच मिनट के लिए भून लेंगे और फिर भूनने के बाद हमने इसको ग्राइंड कर लेना है, लेकिन ज़्यादा आपने इसको पाउडर फॉर्म नहीं बनाना, थोड़ा सा आपने दरदरा सा रखना है इस तरह से। इसको हम साइड पे रख देंगे और फिर मैंने एक पैन में डाला है फोर्थ कप कुकिंग ऑयल। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे मैरिनेट की हुई चिकन। चिकन को हमने हाई फ्लेम पे कुक करना है, लो फ्लेम पे कर देंगे तो पानी छोड़ देगी, तो इसलिए हमने इसको हाई फ्लेम पे कुक करना है तकरीबन 10 मिनट के लिए, या जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। साथ साथ हम इसकी साइड चेंज करते जाएंगे और अच्छी तरह से इसको ऊपर से कुक कर लेंगे, लेकिन अंदर से अभी ये कच्ची है। ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ एक दफ़ा करीब से। इसके बाद चिकन को निकाल के साइड पे रख देंगे। फिर इसी ऑयल में हम डालेंगे एक कटी हुई प्याज जिसको मैंने चॉप कर लिया है और हाफ़ टी स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। प्याज को हम फ्राई करेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट तक, ज़्यादा आपने फ्राई नहीं करना। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे हाफ़ कप टोमेटो प्यूरे। मैंने तीन टमाटर ले लिए थे मीडियम साइज़ के और उसको ब्लेंड कर लिया था, प्यूरे बना ली थी। इसके अंदर हम achaar masala जो हमने बनाया था वो ऐड कर देंगे और फिर हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये हो चुका है मिक्स और फिर इसको कवर करके हम कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पे जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए। ऑयल सेपरेट होने में तकरीबन 10 मिनट लगे थे। इसके बाद मैंने डाला है वन टीस्पून नमक और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून जाएगा इसमें गरम मसाला पाउडर। इन तीनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे फाइव टेबल स्पून कर्ड यानी कि दही। दही जो है थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए। दही डालते वक्त फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिएगा और याद रखिएगा जब भी आप दही या क्रीम वगैरह डाला करें किसी भी सालन वगैरह में तो फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया करें। भले बाद में फिर आप इसको मिक्स करने के बाद दोबारा से उसी टेम्परेचर पे ले आएँ, लेकिन उस वक्त आप उसको लो कर दीजिएगा। ये मैंने मिक्स कर दिया है। इसके अंदर हम जो हमने कुक की थी, हाफ़ कुकड हुई हुई है वो चिकन, इसको ऐड कर देंगे और फिर इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी वन कप पानी। ये चला गया हमारा एक कप पानी। और फिर पानी डाल के भी इसको थोड़ा सा मिक्स कर लीजिएगा और फिर हम इसको कवर करके कुक करेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे और ट्वेंटी मिनट्स के लिए, ठीक है। तो ट्वेंटी मिनट्स हो चुके हैं जी, चिकन ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट क्या पूरा ही कुक हो चुका है। अब हमने इसके अंदर ऐड करनी है ग्रीन चिलीज़। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लीजिएगा। इसके अंदर हम ग्रीन चिलीज़ ऐड कर देंगे साबुत और फिर इसके अंदर जाएगा वन टीस्पून लेमन जूस। फिर ऐड करेंगे कसूरी मेथी हाफ़ टी स्पून और फिर इसको हल्का सा मिक्स करके इसको दो मिनट के लिए हम खुला छोड़ के पकाएंगे। ये हो गए जी दो मिनट और मैं अब आपको दिखा देती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। अगर आप चाहते हैं बहुत ज़्यादा थिक करना तो इसको और पका लीजिएगा, लेकिन मुझे इतनी ही चाहिए तो ये मेरे लिए परफेक्ट है। अब चलते हैं जी असेंबलिंग की तरफ। तो ये थी जी आज की रेसिपी। उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आई होगी और यह achari chicken बहुत मज़े का बनता है। एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खाने में या दावतों में भी इसको बनाया जा सकता है, बहुत मज़े का बनता है। चलिए जी, तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। And don't forget to like, share and subscribe our channel. Bye.